भाभी के प्यार में पागल पति चार साल से पत्नी को यातनाएं दे रहा है। शादी के बाद ससुराल पहुंची विवाहिता से पति ने सात माह तक दूरी बनाए रखी। पत्नी का आरोप है कि कई बार पति को भाभी के साथ रंगे हाथ पकड़ा भी गया है, फिर भी पति सुधरने का नाम नहीं ले रहा।
भाभी के प्यार में पागल पति अपनी पत्नी और बच्चों की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। पत्नी ने यहां तक आरोप लगाया है कि शादी के सात माह तक पति उससे दूरी बनाए रहा। कमाई का पैसा भाभी को देता है, खर्च के लिए पैसे मांगने पर मारपीट करने पर उतारू हो जाता है। चार साल से पति की यातनाएं झेल रही पत्नी को पुलिस का दरवाजा खटखटाना पड़ा।
जी लड़की का आरोप है कि शादी उसकी हुई, लेकिन शादी से पहले ही पति का संबंध उसकी भाभी से था और शादी करने के बाद भी उसने शायद परिवार के दबाव में शादी की थी और शादी के सात महीने तक उसके कोई संबंध नहीं थे। उसके बाद परिवार में आपस में जो बैठक हुई, उसके बाद दोनों में संबंध बने।
सैया क्षेत्र की रहने वाली विवाहिता की शादी करीब चार साल पूर्व सदर क्षेत्र के युवक के साथ हुई थी। परेशान होकर मायके पहुंची विवाहिता ने थाने में प्रार्थना पत्र दिया। मामला परिवार परामर्श केंद्र पहुंचा। काउंसलर मंजू यादव का कहना है कि युवक की शादी से पहले भाभी से संबंध चले आ रहे थे। शादी के बाद पत्नी ससुराल पहुंची, लेकिन सात माह तक पति पत्नी से दूरी बनाए रखा। इसकी भनक लगने पर लड़की के मायके वालों ने पति को अपने यहाँ बुला लिया। युवक एक साल ससुराल रहा, फिर भी भाभी से नजदीकियां बनी हुई हैं।
लड़का परिवार ससुराल में रहा, उसके बाद उसके बच्चे भी दो हुए, लेकिन पत्नी का कहना है कि वो अभी भी अपनी भाभी से मिलता है, उसको घर खर्च के लिए पैसे नहीं देता, भाभी को ही सारा कुछ जो वो कमाता है वो भाभी को देता है। तो उसे समझाया गया है, उसने लिखित में दिया है कि भाभी से कोई संबंध नहीं रखेगा और अपनी पत्नी और बच्चे का पूरा ध्यान रखेगा। तो इस तरह से दोनों में सहमति बन के समझौता हो गया है।
ताजगंज क्षेत्र में बहू बेटे से परेशान होकर बूढ़ी मां को पुलिस की शरण लेनी पड़ी है। बेटे की शादी करीब आठ साल पूर्व हुई थी, लेकिन बहू बेटा बुजुर्ग मां की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। मां का आरोप है कि बहू बेटे उसे घर से निकालना चाहते हैं। काउंसलर ने सास बहू और बूढ़ी मां को बुलाकर समझौता करा दिया। SEA NEWS के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।